हेलो बच्चों, आज मैं फिर से आ गई हूँ एक नई और बहुत अच्छी वीडियो लेकर। ये है मेरा बेटा बंटी, और जब ये खाना खा रहा था तो इसने मुझसे एक बात पूछी कि मम्मा हम खाना क्यों खाते हैं? तो मैंने सोचा जब मैं बंटी को समझाऊंगी तो क्यों ना मैं आप सबको भी समझा दूं। तो शुरू करते हैं। बंटी बेटा, आपको पता है जब हम खाना खाते हैं, अलग-अलग तरह के मम्मा व्यंजन आपके लिए बनाती हैं, इतने सारे फूड आइटम्स बनाती हैं, तो आप बहुत शौक़ से खाते हो। जी मम्मा, मैं तो बहुत शौक़ से खाता हूँ। आपको पसंद आते हैं ना? जी मम्मा, मुझे बहुत पसंद आते हैं। आप खाना बहुत शौक़ से खाते हो? जी मम्मा, मैं बहुत शौक़ से खाता हूँ। अब आपको ये बात पता है कि जब हम खाना खाते हैं तो खाने से हमें एनर्जी मिलती है। एनर्जी से क्या होता है, हम काम अच्छे से कर पाते हैं और खेल अच्छे से पाते हैं। जब आप खेलते हो तो आपको थकान महसूस होती है? नहीं मम्मी, क्योंकि मैं बहुत सारा खाना खाता हूँ और दूध भी पीता हूँ, तो इसलिए मुझे तो कभी भी थकान महसूस ही नहीं होगी। वेरी गुड। अगर जो बच्चे खाना अच्छे से खाते हैं, रोटी अच्छे से खाते हैं, चावल अच्छे से खाते हैं, दूध टाइम से पीते हैं, उनको कभी भी थकान महसूस नहीं होगी और वो बहुत अच्छे से अपना सारा काम कर पाएंगे। क्योंकि हम इतना अच्छा-अच्छा खाना खाते हैं तो इसमें क्या-क्या होता है आज हम वो भी आपको बताते हैं। जो खाना हम खाते हैं वो हमें ग्रो करने में मदद करता है। हमारी हाइट जो बढ़ती है ना, वो हम जो खाना खा रहे हैं ना उससे बढ़ती है। आप पूछ रहे थे ना बंटी कि मम्मा मेरी हाइट कब और बढ़ेगी, तो तब बढ़ेगी जब आप बहुत अच्छा न्यूट्रिशियस फूड खाओगे, बैलेंस डाइट के साथ बहुत अच्छा खाना खाओगे, तब आपकी जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी होगी। आप अंदर से स्ट्रांग बनोगे, हेल्दी रहोगे, बीमार नहीं पड़ोगे। तो क्या होगा, जब बीमार नहीं होगे तो आपकी ग्रोथ बहुत अच्छी होगी और आपकी हाइट बहुत अच्छी हो जाएगी। तो हमें टाइम से सारे खाना खाना चाहिए, दूध पीना चाहिए, लिक्विड डाइट ज़्यादा से ज़्यादा लेनी चाहिए और बाहर का खाना बिल्कुल नहीं खाना चाहिए। जो मम्मा घर में बनाती हैं सिर्फ वही खाना खाना चाहिए। ठीक है मम्मा, लेकिन मम्मा ये तो बताइए कि हमें, अ, कहाँ से मिलता है फूड? बेटा, फूड आपको प्लांट्स से भी मिलता है और एनिमल्स से भी मिलता है। आपको पता है जो वेजिटेबल्स और फ्रूट्स आप खाते हो वो सब आपको कहाँ से मिलते हैं? प्लांट्स से मिलते हैं, जैसे कि potato, lady finger, tomato, banana, mango, ये सब आपके कहाँ से आते हैं? प्लांट्स से। और एनिमल्स से कौन-कौन से आते हैं? Milk, eggs, meat, chicken, fish, ये कहाँ से आते हैं आपके सब?
एनिमल्स से आते हैं। कहाँ से आते हैं? एनिमल्स से। और आपको पता है कुछ इनमें से ऐसे फूड भी होते हैं जो एनर्जी गिविंग फूड्स होते हैं, बॉडी बिल्डिंग फूड्स होते हैं, प्रोटेक्टिव फूड्स होते हैं। आपको पता है? नहीं मम्मा, मुझे तो नहीं पता, इसीलिए तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ मम्मा कि मुझे बता दीजिए हम खाना क्यों खाते हैं। जो हम खाना खाते हैं वो हमें एनर्जी देते हैं, ये तो मम्मा ने आपको बता दिया। जैसे कि आप पोटैटो खाते हो, शुगर खाते हो, बटर खाते हो, राइस खाते हो, तो इससे क्या मिलती है आपको? एनर्जी। और उस एनर्जी से आप क्या करते हो? Work and play, work and play. और पता है आपके कुछ ऐसे फूड्स भी होते हैं जो बॉडी बनाते हैं आपकी, जो आपकी ग्रोथ में आपको मदद करते हैं। जैसे कि आप पल्सेस ले लीजिए, जितनी भी दालें हैं, अगर आप दाल बहुत अच्छे से खाओगे तो उसमें आपको बहुत सारा प्रोटीन मिलेगा। जब बहुत सारा प्रोटीन मिलेगा तो आपकी जो हेल्थ है वो बहुत अच्छी हो जाएगी। बहुत सारे मिल्क पीना, बहुत सारे एग्स खाना, बहुत सारे चिकन खाना, ये सब क्या है आपके बॉडी बिल्डिंग फूड। और प्रोटेक्टिव फूड वो होते हैं जो हमें डिजीज़ से बचा कर रखते हैं, जैसे कि स्पिनच, पालक, बॉटल गार्ड, जैसे कि क्या कहते हैं बॉटल गार्ड को? घिया, पपाया, एप्पल, ठीक है। तो ये सब क्या है आपके प्रोटेक्टिव फूड्स। तो अब आपको पता चला फूड्स कितने कितने तरीके के होते हैं, energy giving food, body building food, protective food, कितने सारे फूड्स हमने जान लिए ना। और आपको पता है हमारी बॉडी बहुत सारे पानी से बनी हुई है। बहुत सारे पानी हमारी बॉडी को चाहिए होता है क्या, ताकि जो हमने खाना खाया है वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाए और जो खाना पच नहीं पाता है वो निकल जाता है। अच्छा मम्मा, तो फिर मैम हमने ये भी तो पढ़ा था ना कि बैलेंस डाइट होती है, वो क्या होता है मम्मा? बैलेंस डाइट हम किसे कहते हैं? वही बेटा, हमने आपको समझाया ना कि आपको अगर हेल्दी रहना है, अच्छे डाइट लेनी पड़ेगी उसके लिए जिसमें आपके सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट हों, प्रॉपर क्वांटिटी में हो, अलग-अलग तरह का खाना हो। जैसे कि आप ये देख सकते हो, ये सब आपके अलग-अलग तरह के खाने हैं, ठीक है। ये अगर आप सब चीज़ें लेते हो तो आपकी एक बैलेंस डाइट बनती है। फ़िश, एग और फैट्स, इनमें क्या है, जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं वो फ़िश ले लेते हैं और एग भी ले लेते हैं, लेकिन जो सिर्फ वेजिटेरियंस होते हैं वो क्या करते हैं, वो फ़िश और एग को अवॉइड करते हैं और फैट्स लेते हैं, रूट्स लेते हैं, सीरियल्स लेते हैं, वो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और जितनी भी डाइट बैलेंस रख सकते हैं वो लेते हैं, ताकि उन वो एक गुड हेल्थ ले सकें, एक गुड हेल्दी पर्सन बन सकें।
तो हमें हेल्दी पर्सन होने के लिए क्या चाहिए? एक बहुत अच्छी बैलेंस डाइट लेनी चाहिए ताकि हम हेल्दी रहें और अपनी ईटिंग हैबिट्स पर हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अब आपने ये देखा बंटी कि इस डाइट में कहीं भी जंक फूड नहीं है। जंक फूड क्या होते हैं बंटी, बताओ ज़रा जल्दी से। मम्मा पिज़्ज़ा, बर्गर, चिप्स, नूडल्स, ये क्या है सब? जंक फूड्स। तो ये आपको पसंद है ना जंक फूड? यस मम्मा पसंद है। तो आज से आप ये सब चीज़ें लेना बिल्कुल बंद कर दो, क्योंकि ये सब क्या होते हैं? जंक फूड्स। हमें कैसे लेनी है? बैलेंस डाइट। बैलेंस डाइट कैसी होती है? ऐसी जिसमें बहुत सारी दालें होंगी, बहुत सारे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स होंगे, रूट्स होंगे, फ्रूट्स होंगे, वेजिटेबल्स होंगे, शुगर्स होगी और मिल्क होगा। तो हमें ऐसी डाइट लेनी है जिससे हम कभी भी बीमार ना पड़ें और बहुत हेल्दी रहें और हमारी ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाए। ठीक है। और अभी हमने क्या सीखा कि जो फ़िश नहीं खाते हैं, एग नहीं खाते हैं, हम उनको क्या कहते हैं? वेजिटेरियंस। और जो फ़िश एग सब खा लेते हैं उनको हम कहते हैं नॉन वेजिटेरियंस। तो गुड ईटिंग हैबिट्स कौन सी होती हैं, जल्दी से बताओ बंटी। मम्मा जो हेल्दी डाइट लेता है वो, और जो ईट जंक फूड नहीं खाएगा वो भी गुड ईटिंग हैबिट है। और मम्मा जो अच्छा अच्छा सा बहुत सारा पानी पिएगा ना दिन में, क्योंकि हमारी बॉडी में जो फूड है वो डाइजेस्ट पानी से ही होता है ना मम्मा, आपने बताया था अभी। तो जो बहुत सारा पानी पिएगा रोज़, तो उससे क्या होगा, उसकी जो फूड है वो अच्छे से डाइजेस्ट हो जाएगा, तो उसको कभी भी कोई बीमारी नहीं होगी। तो वो क्या हो गई हमारी good eating habit. Very good Bunty, very good, that's my good boy. तो बच्चों आज आपको पता चला कि किस तरीके से हमारा फूड हेल्प करता है हमारे बॉडी में, किस तरीके से वो हमें प्रोटेक्ट करके रखता है, किस तरीके से बॉडी बिल्डिंग फूड्स वर्क करते हैं, एनर्जी गिविंग फूड वर्क करते हैं, और जंक फूड हमारे लिए कितना नुकसानदेह है। और ये रही हमारी बैलेंस डाइट जो हर बच्चे को लेनी चाहिए। ठीक है बेटा बंटी, समझ में आ गया? जी मम्मा मुझे समझ में आ गया। तो ठीक है बच्चों, हम फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।